विदिशा से हमारे संवाददाता रवि चौरसिया की रिपोर्ट। पटरियों को बांधी राखी। लाखों यात्री की रक्षा की कामना के लिए जाने वाले इस कार्य का बीड़ा युवाओं की एक टीम ने उठाया। बता दें कि विदिशा में कई सालों से चली आ रही इस परंपरा को आगे बढ़ाते हुए सुबह रंगाई रेलवे पुल पर पटरियों पर रक्षा सूत्र बांधे, मालाएँ चढ़ाई और मिठाई अर्पित की। इसके बाद यह टीम रेलवे स्टेशन पहुँची और इन युवाओं द्वारा बताया गया कि स्टेशन मास्टर के साथ ही अन्य कर्मचारियों को जो पावन त्योहार पर घर नहीं पहुँच पाते, उनकी कलाई सूनी ना रहे, इसलिए हमने उन्हें भी राखी बांधी हमेशा की तरह। और पटरियों पर राखी बांधने का यह पहला काम हमारे प्रिय मित्र द्वारा कई सालों से चलाया जा रहा है, जो हमारे मित्र दीपक कुशवाहा ने आज हमारे बीच उपस्थित नहीं है। इसलिए हम लोग इस परंपरा को आगे बढ़ाते हुए करीब 10 साल से लगातार पटरियों एवं फूलों पर राखी बांधते आ रहे हैं। रेलवे ट्रैक और ट्रेनों पर लाखों लोगों की सुरक्षा जुड़ी रहती है और उनकी रक्षा की कामना हम इस पर्व पर इन्हीं राखियों पर बांधकर मनाते हैं। विदिशा से हमारे संवाददाता रवि चौरसिया की रिपोर्ट। लटेरी से हमारे संवाददाता विनोद कुमार की रिपोर्ट। विदिशा ज़िले की लटेरी तहसील में एक 315 बोर का देसी कट्टा सहित तीन आरोपियों को पुलिस ने किया गिरफ़्तार। 26 जुलाई को फरियादी राहुल नाथ निवासी वार्ड नंबर एक गर्ल्स स्कूल के पीछे थाना सुकेत राजस्थान थाने पर कमल बेचने का धंधा करता था। रास्ते में गाड़ी पर पैसों का बैग रखा हुआ था। गाड़ी से उतरकर दूसरी साइड जाकर बाथरूम करने लगा और इतने में तीन व्यक्ति बिना नंबर की मोटरसाइकिल पर आए और हमारी मोटरसाइकिल पर रखा रुपयों का बैग उठाकर तीनों लोग ले भागे। बैग में लगभग पचास हज़ार रुपए रखे थे, ज़रूरी कागजात भी रखे हुए थे, जिसे अज्ञात बदमाश चुरा कर ले गए। मुखबिर की सूचना मिली, इस संदेश को संतोष गुजर को वह पुलिस अभिरक्षा में पकड़कर पूछताछ की जा रही है। अन्य आरोपियों की गिरफ्तारी शेष है। बस स्टैंड पर प्रतीक्षालय के सामने दो लोग खड़े थे। पुलिस ने संदिग्ध की तलाशी लेने पर उनके कब्जे से 315 बोर का एक देसी कट्टा एवं ज़िंदा कारतूस जब्त किया। लटेरी से हमारे संवाददाता विनोद कुमार की रिपोर्ट। गुना से हमारे संवाददाता राकेश जैन की रिपोर्ट। वरदान सेवा समिति ने मनाया वृद्धाश्रम में रक्षाबंधन का त्योहार। आज रक्षाबंधन के मौके पर वरदान सामाजिक, सांस्कृतिक एवं पर्यावरण समिति के द्वारा प्रत्येक वर्ष के अनुसार इस वर्ष भी नानाखेड़ी गुना पर आ, गुना अपना घर आश्रम, वृद्ध आश्रम में पहुंचकर सभी बुजुर्गों को राखी बांधी व सभी के लिए मास्क वितरण किए गए और कोरोना से बचाव कैसे करें इस हेतु जागरूक किए गए। सभी बुजुर्गों से निवेदन किया गया, सभी लोग मास्क पहने और अपने हाथ साबुन से धोएं। वरदान सेवा समिति वर्ष हर वर्ष की तरह इस त्योहार को बुजुर्गों के साथ मनाती आई है। इस बार कोरोना संकट काल का ध्यान रखते हुए सामाजिक दूरी रखकर त्योहार मनाया गया। गुना से हमारे संवाददाता राकेश जैन की रिपोर्ट।